नमस्कार, मैं अदिति और आप देख रहे हैं न्यूज़ नाउ। लेकर चलते हैं आपको।
सुनने में भले ही भूत विद्या कोर्स थोड़ा अटपटा लगे, मगर यह काशी हिंदू विश्वविद्यालय के पाठ्यक्रम में शामिल होने जा रहा है। आयुर्वेद संकाय में भूत विद्या यानी साइंस ऑफ पैरानॉर्मल की पढ़ाई होगी। छह महीने का यह सर्टिफिकेट कोर्स नए साल के जनवरी महीने से शुरू होगा। दूरदराज के गांवों में आमतौर पर लोग साइकोसोमेटिक अर्थात मानसिक बीमारी को भूत प्रेत का असर मान लेते हैं। अंधविश्वास को दूर करने के लिए बीएचयू में अष्टांग आयुर्वेद की आठ शाखाओं में से एक ग्रह चिकित्सा यानी भूत विद्या का सर्टिफिकेट कोर्स शुरू होगा। यहाँ से सर्टिफिकेट प्राप्त छात्र समाज में प्रैक्टिस कर आमजन के मन में भूत ग्रह आदि के बारे में फैली भ्रांतियों को दूर करने के साथ प्राचीन चिकित्सा पद्धति को विज्ञान से जोड़ते मरीजों का इलाज करेंगे। बीएचयू के आयुर्वेद संकाय प्रमुख प्रोफेसर यामिनी भूषण त्रिपाठी ने बताया कि साइंस ऑफ पैरानॉर्मल का सर्टिफिकेट कोर्स शुरू करने वाला यह पहला संकाय है। संकाय में भूत विद्या की स्वतंत्र इकाई होगी। भूत विद्या पर शोध कर चुके प्रोफेसर वीके द्विवेदी के नेतृत्व में इसका सिलेबस तैयार किया गया है। जनवरी से इसकी पढ़ाई शुरू कर दी जाएगी। नए कोर्स में भूत विद्या की अवधारणा और भूत विद्या उपचारात्मक पहलू नामक दो पेपर होंगे। भूत विद्या की अवधारणा में परिभाषा, अनेक अर्थ, ऐतिहासिक महत्व, जनता में सामान्य समझ और आयुर्वेद में भूत विद्या की भूमिका के पाठ पढ़ाए जाएँगे। उपचारात्मक पहलू में चिकित्सा के प्रकार, ग्रह की प्रकृति, उपसर्ग की काय चिकित्सा पाठ होंगे। वाराणसी से संतोष कुमार सिंह की रिपोर्ट।
रोल। सर आपका नाम और परिचय।
मैं professor Yamini Bhushan Tripathi PhD in biochemistry and dean faculty of Ayurveda Banaras Hindu University.
Sir ये भूत विज्ञान क्या है? इसकी पढ़ाई शुरू होने की बात हो रही है आपकी फैकल्टी में, क्या है थोड़ा जानना चाहूँगा।
देखिए, भूत विज्ञान जो है अष्टांग आयुर्वेद का एक पार्ट है। अष्टांग आयुर्वेद में आठ ब्रांचेज आयुर्वेद की थी, जिसको चरक ने अपने किताब में, महर्षि चरक ने लिखा। और इन आठ ब्रांचेज में पाँच ब्रांचेज को हमारी जो रेगुलेटरी काउंसिल है CCIM, central council of Indian medicine, उसने पिकअप कर लिया और पाँच को पंद्रह बना दिया। एलोपैथी विभाग का नकल करके उसने पंद्रह कर दिया, लेकिन जो मौलिक आठ विभाग थे उसमें से तीन विभागों को सुसुप्तावस्था में ही छोड़ दिया। जब मैं संकाय प्रमुख हुआ दो वर्ष पहले तो मैंने इसका संज्ञान लिया और अब दो वर्ष के प्रयास के बाद हमारी एकेडमिक काउंसिल जो विद्वत परिषद है उसने तीन यूनिट्स क्रिएट करी। यूनिट ऑफ भूत विज्ञान, यूनिट ऑफ रसायन विज्ञान एंड यूनिट ऑफ वाजीकरण विज्ञान। ये तीनों यूनिट हुई। और अब आप जो पूछ रहे हैं भूत विज्ञान क्या है, तो ये एक यूनिट बनाई गई। <clears throat> भूत विज्ञान मतलब होता है कि आयुर्वेद में रोग परीक्षण की दसवीं परीक्षा एक प्रक्रिया है जिससे वैद्य जो है रोगी की पहचान करता है। लेकिन जब इसके परे कोई रोग हो जो इसमें कवर न होता हो तो उसको महर्षि चरक ने भूत विद्या में डाल दिया। मेनली ये साइकोसोमैटिक डिसऑर्डर्स जो हैं इसमें आते हैं और जिसकी चिकित्सा करने में इसमें आपको एक बात हम बताना चाहेंगे कि मन और आत्मा शुद्ध होती है और मन में रोग होता है और मन में सोलह प्रकार के रोग होते हैं और ये जो सोलह प्रकार के रोग मन के हैं ये आभास वैद्य को नहीं होता है, ये डिस्कम्फर्ट होता है, उसका प्रभाव दिखने लगता है, जिसको आप लोग कहते हैं कि साइकोसोमैटिक डिसऑर्डर हो गया, साइकेट्री का रोगी हो गया, पागल हो गया, भूत चढ़ गया, तमाम लोग अपनी अपनी भाषाओं में कहते हैं। और इसकी चिकित्सा जो है वेदों से अगर आप लें, क्योंकि आयुर्वेद खुद ही अथर्ववेद का उपांग है, तो जो वेद में है मणि, मंत्र और औषधि, तीनों तीनों से चिकित्सा करने का प्राविधान है। तो औषधि तो चरक ने ले लिया और मणि मंत्र जो है वो रह गया। अब ये जो विभाग बन रहा है भूत विद्या, इसमें हम लोग मणि और मंत्र को भी इंक्लूड करेंगे चिकित्सा करने।
ये कब तक इसके कोर्सेज कब से शुरू किए जाएँगे और क्या प्रोसेस है?
ये कोर्स साल में दो बैच चलेगा, दस-दस विद्यार्थियों का बैच होगा और एक ये जो मिनिमम क्वालिफिकेशन है medical graduate of any stream including MBBS और बीएससी नर्सिंग, इन लोगों को इसमें एडमिशन दिया जाएगा। टोटल दस सीट है, पचास हज़ार रुपया फीस है और छः महीने का कोर्स है। और ये जनवरी से हम लोग शुरू करने जा रहे हैं, जनवरी से जून और जुलाई से दिसंबर।
अब भूत की पढ़ाई होगी।
भूत की पढ़ाई मतलब पहले ये समझ लें कि भूत विज्ञान is a proper noun of Ayurveda और घोस्ट नहीं है ये। Ghost is a different proper noun of English. तो इसको कुछ लोग कंफ्यूज कर रहे हैं कि ये घोस्ट है, ये घोस्ट नहीं है। ये भूत विज्ञान हमारा जो है ये बहुत विस्तृत ज्ञान है, साइकोलॉजिकल, साइकोसोमैटिक, साइकेट्रिक, ये सब चीज़ें जो है जो मन से और जिसकी चिकित्सा जो है मंत्रों से भी की जा सकती है और जो और भी विधाएं हैं वेदों में जो वर्णित है उससे भी की जा सकती है। इसको डेवलप करने के लिए स्कॉलर्स हम लोग तैयार करेंगे। यही स्कॉलर्स जो है फिर वेद और आयुर्वेद दोनों का समन्वय करके इन विधाओं को वैज्ञानिक कसौटी पे कस के निकाले पर परिष्कृत करेंगे, तब ये भूत विज्ञान हमारा हो जाएगा।
एक आम बोलचाल की भाषा में अगर देखा जाए तो कहा जाता है भूत, गांव ग्रामीण परिवेश में रहने वाले भूत का अर्थ ही दूसरा समझते हैं।
हाँ हाँ हाँ, बिल्कुल ठीक आपने पूछा। तो वो भूत नहीं है ये भूत के जो, लेकिन जो प्रभाव गांव में दिखते हैं वो सब प्रभाव हमारे आयुर्वेद में भी वर्णित है, जिसको हम लोग साइकोसोमैटिक डिसऑर्डर कहते हैं। पागलपन, पागलपन है, इसी को गांव वाले कहते हैं भूत लग गए इनके, हरसुबरम ले जाते हैं। ऐसा यहाँ पे हम लोग क्या कॉन्सेप्ट नहीं है, कोई तंत्र विद्या नहीं है, इसकी वैज्ञानिक।